आज मैं आप लोग के लिए दिवाली में बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेकर के आए हैं और बहुत ही यूनिक तरीके से इसे बना करके रेडी करेंगे। तो आज हम पूरे दिवाली हो या कोई और फेस्टिवल हो, सभी के लिए एक ही बार इतने सारे आज हम नमक पारे बना करके रेडी कर दिए हैं, जिसके लिए हमारे सारे फेस्टिवल ख़त्म हो जाएँगे, नमक पारे नहीं ख़त्म होंगे। और बस 2 कप मैदे से हमारा ढेर सारे जो है डब्बे भर भर के नमक पारे बन करके रेडी हो गया है। और इतनी ही क्रिस्प और लेयरिंग वाला बना है जो कि आपको थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं होगी बनाने में। देखिए, देखने से ही कितनी क्रिस्प करारी लग रही है। तो इस तरह के नमक पारे आप भी बनाना चाहते हो, वो भी लेयर वाला। और एक बार तोड़ करके देखिए कितनी ही क्रिस्प है, क्रश हो जा रहा है तुरंत। तो इस तरह के नमक पारे बनाएंगे, वो भी बिना मेहनत के, बिना ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स के, तो झटपट से बन करके रेडी हो जाता है। तो मिठाइयों के साथ साथ में थोड़ा सा नमकीन भी बना करके स्टोर कर दीजिए, लंबे समय तक चलेगा। तो चलिए झटपट से बनाते हैं, इसकी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करते हैं।
Hello everyone, welcome back to in my channel. So आज फिर आई हूँ मैं आप लोग के साथ न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तो चलिए इसको बनाते हैं, आप लोग के साथ शेयर करते हैं। मेरी ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
तो नमक पारे के लिए सबसे पहले हम डो लगा करके रेडी कर लेते हैं। तो ये जो आज नमक पारे बनेंगे वो स्पेशली हम सिर्फ मैदे से बनाएंगे, क्योंकि मैदे से जो नमक पारे हैं बहुत ही क्रिस्प और करारे बनते हैं और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आता है। तो 2 कप हम भर भर के ये लिए हैं मैदा। मैदा तकरीबन ढाई से तीन सौ ग्राम होगा, उतने मैदे का हम इस्तेमाल कर रहे हैं इस नमक पारे बनाने के लिए। उसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून Kalaunji और हाफ टी स्पून डालेंगे अजवाइन। नमक डालेंगे हम इसमें स्वाद के अनुसार, स्वाद के अनुसार ही नमक आपको डालना है। एक पिंच इसमें डाल देंगे हम खाने का सोडा और सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो खाने के सोडे जब भी हलवाई लोग इस तरह के नमक पारे बनाते हैं उनके इतनी क्रिस्प बनते हैं। उसका ही राज ये है कि वो एक चुटकी बेकिंग पाउडर जो है, बेकिंग सोडा वो ज़रूर डालते हैं। साथ में हम 3 चम्मच इसमें डाले हैं मेल्ट करके घी, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से एक बार बाइंड करके चेक कर लेंगे। तो देखिए मोयम हमारा एकदम परफेक्ट है। अब क्या करेंगे, थोड़े-थोड़े इसमें पानी डालेंगे और एक सख्त डो लगा करके रेडी कर लेंगे। तो नमक पारे के लिए जो डो है वो आपको ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, थोड़े टाइट ही डो लगाइएगा। तो नमक पारे जो है ज़्यादा क्रिस्प एकदम से बनते हैं, तो इसीलिए तो हल्का टाइट आपको लगाना है। डो हमारा देखिए बन करके रेडी है। आई थोड़ा टाइट डो है, इसे अच्छे से हम मसल लेते हैं और मसल करके इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। जब तक हमारा डो 10 मिनट रेस्ट करेगा तब तक हम एक और इसमें प्रोसेस करके रेडी कर लेते हैं। तो एक लेंगे हम बॉल, उसमें डालेंगे एक चम्मच हम मैदा और उसमें एक चम्मच हम दे लेंगे तेल और दोनों चीज़ों को डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये जो है नमक पारे के इसी से हमारा लेयरिंग करेंगे, इतनी ही बेहतरीन लेयर वाला आपका नमक पारे बनेंगे।
और वो भी मैदे से तो बहुत ही क्रिस्प रहते हैं। मैदा हमारा सेट हो गया है, अब एक बार थोड़े से और इसे हम मसल लेते हैं। मैदे को जितने मसलिएगा उतने ही फूलेंगे जा कर के ऑयल में एकदम से, और जितने फूलेंगे उतने ही क्रिस्प बनेंगे। तो इसीलिए थोड़ा मैदे को जो है अच्छे से डो को मसल लेना है। अब क्या करेंगे, थोड़े बड़े बड़े साइज़ का हम इस तरह का लोई लेंगे। तो इतने बड़े साइज़ को आपको पोर्शन लेना है। ले करके इस तरह से हथेलियों पर हम पहले राउंड कर लेते हैं, पेड़े की तरह बना लेंगे। और इसके बाद चलते हैं अभी एक दो चम्मच हम लिए हैं अभी ये सूखे हुए मैदे, उसमें थोड़ा सा इसे डस्ट कर लेंगे ताकि बेलन में हमारे चिपके नहीं। और इसे हथेलियों से इस तरह से फ्लैट कर लीजिए पहले, क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड है तो बेलने में थोड़ा सा एफर्ट डालना पड़ेगा आपको। और इस तरह से प्रेस करने के बाद अब क्या करेंगे, इसे हम पतला एक रोटी की तरह, रोटी से भी पतला हमको इसे बेल करके और रेडी कर लेना है। तो ये जो साइज़ है, हम दो इसी तरह का दो हमको रोटी जो है बेल करके रेडी कर लेना है चपाती। तो दो सेट आपको बेल करके रेडी कर लेना है। अगर थोड़ा बड़ा छोटा भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बेलने के बाद फिर वो एक ही साइज़ में आ जाएगा। अब क्या करेंगे, दो गो हम इस तरह के रोटियों की तरह हम बेल करके रेडी कर लिए हैं। देखिए कितने ही पतले हैं, तो जितना पतला बनाइएगा उतने ही बेहतरीन आपके नमक पारे बनेंगे। और एक चम्मच इसमें मैदे और आटे का घोल जो है रिफाइन का, उसको डालेंगे और दूसरा जो है ये रोटी उसको ऊपर चिपका देंगे। और चिपकाने के बाद फिर से इसे हम बेलेंगे एकदम पतला करके। तो इसे जितना ट्रांसपेरेंट होने तक आपको बेलना है अच्छे से एफर्ट डाल करके। और जब इस तरह से ऑयल और इसका जो साटन है उसे लगा दीजिएगा घोल को, तो आपको इजली बेल आ जाएगा ये, अब ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा बेलने में। तो जितना ज़्यादा बड़ा बेल सकते हैं उतना आपको इस तरह से बेल लेना है। तो ये हमारा अच्छे से बेल चुका है, देखिए एकदम से पतला हो गया है। तो दो चपाती जब चिपकाए थे, दो को हम ये सीट बना करके, तो उसे दोनों को अच्छे से बेल करके इसमें देखिए Kalaunji वगैरह भी बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। अब क्या करेंगे, इसके साइड साइड का जो है थोड़े से हम कट करके और इसको निकाल देंगे, क्योंकि इसका जो शेप है थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। तो इसीलिए हम इसको साइड साइड को आपको हटा देना है किनारे को। इसके बाद अपने मन चाहे शेप में आप इसे कट कर सकते हैं। तो इसी तरह देखिए हमारा कितना ही परफेक्टली बिला है। तो बेल करके अच्छे से आपको कट कर लेना है दोनों तरफ से। और जो साइड साइड में रहेगा इस तरह के अननेसेसरी लग रहा है थोड़ा सा, तो हम इसे हटा देते हैं। और हटाने के बाद इस तरह से एक आपको लंबे लंबे स्ट्रिप में काट लेना है। पहले इस तरह से लंबे लंबे हम काटेंगे, उसके बाद अपने मन चाहे आप शेप दे सकते हैं, चाहे तो इसको आप इस तरह से लंबे लंबे फिंगर टाइप से कट कर सकते हैं। जैसी भी आपको इच्छा है इसे कट कर सकते हैं। और ये बहुत ही बेहतरीन बनता है। अब इसे हम इस तरह से बर्फ़ी का शेप में कटेंगे तो थोड़ा सा देखने में जो नमक पारे हैं वो अच्छे लगते हैं। और देखिए हमारे ये कितने से ईजिली कट गया है। अब इसी तरह से हम सारे कट करके और रेडी कर लेते हैं और चलते हैं इसे अब हम फ्राई करने का प्रोसेस में। तो ये हमारा कट करके रेडी हो गया, सभी को निकाल लेते हैं। अब फ्राई करने के लिए एक पैन में हम ऑयल रखेंगे और इसे अच्छा गरम करेंगे तो फ्लेम का जो है हाई रखना है, हाई फ्लेम पर ही इसे आपको फ्राई करना है। अब इसे देखिए, अब हम जो नमक पारे काट करके रखे थे उसे डालेंगे। डालने के बाद आपको एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है। इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि जो इक्वली कलर आएगा इक्वली आपका क्रिस्प बनेगा। तो देखिए झटपट से कितनी ही बेहतरीन और एक भी ऐसा नमक पारे नहीं है जो नहीं फूले हैं, सारे फूल गए। थोड़े से जो इस तरह का छनौटा है उससे आपको दबाते रहना है। तो इसी तरह से हम सारे बैच को जो है वो फ्राई कर लेंगे। और इसे फ्राई करना बहुत ही ईजी है, झटपट से फ्राई हो जाता है। और जब आपका थोड़े से ही फूलने लगे, इसके बाद फ्लेम जो है मीडियम कर दीजिए तो ये और भी क्रिस्प एकदम से हो जाएँगे, करारे एकदम से बनेंगे। और इसमें जो दो लेयर करके बनाए हैं, इसके वजह से ये जो है उसका देखिए लेयर कितनी ही बढ़िया आया है। तो इस तरह के अगर नमक पारे आप घर में कभी नहीं बनाए होंगे तो ये रेसिपी को फॉलो करके इतना इजी तरीके से आप नमक पारे जो है वो बना पाइएगा। और दो दो लेयर वाला बनाइएगा तो ये जा गारंटी है कि ये अच्छे से ऑयल में जा करके आपके खिलेंगे और फूल जाएँगे। एक लेयर वाला उतना नहीं फूलता है, लेकिन दो लेयर वाला बहुत अच्छा फूलता है। तो देखिए कितना ही क्रिस्प और करारे हमारा नमक पारे बन करके रेडी है। तो एज ए स्नैक्स इसको खाइए या फिर गेस्ट के सामने सर्व कीजिए, इतनी ही बेहतरीन बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। इसे एक बार देखिए हम इस तरह से आपको क्रश करके दिखाते हैं कि कितना ही क्रिस्प है ये। तो इस तरह के नमक पारे जो है बनाना इजी है, कम इंग्रेडिएंट्स में झटपट से बन जाएगा। तो आप भी इस दिवाली बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।